Hindi Sahitya Warta में आप हैं इस वक्त सुभाष ठाकुर के साथ। दोस्तों, HP LT commission की तैयारियों के अंतर्गत इससे पहले हमने शिक्षा शास्त्र या जो आपका टीचिंग साइकोलॉजी है वहाँ से 20 प्रश्न कर लिए थे पीछे वाली वीडियो में। अगर आपने अभी तक वो वाली वीडियो नहीं देखी है तो आप HP LT commission के नाम से जो हमारी प्लेलिस्ट बनी है उसको चेक कर सकते हैं। वहाँ पर हमने अच्छे तरीके से उन प्रश्नों को डिस्कस किया हुआ है। तो आज हम इसके अंतर्गत पढ़ेंगे आपका जो हिस्ट्री वाला पोर्शन है उसके कुछ एक प्रश्नों को हम देखेंगे कि कौन-कौन से प्रश्न हैं और किस तरीके के प्रश्न बनने की संभावना LT Commission में होती है और कैसे प्रश्न जो इसमें पूछे जाते हैं। इन सब चीज़ों के बारे में हम डिस्कस करेंगे। तो चलिए बिना देर किए शुरुआत करते हैं आज के लेक्चर की और देखते हैं अपना पहला प्रश्न। तो देखिए प्रश्न संख्या एक है, बाबर की आत्मकथा बाबरनामा किस भाषा में है? तो देखिए जो आपका हिस्ट्री है वो तीन भागों में डिवाइडेड है आपका। सबसे पहले प्राचीन इतिहास, उसके बाद मध्यकालीन और उसके बाद आधुनिक इतिहास। तो यहीं से जो महत्वपूर्ण घटनाएं हैं यहाँ की वो ही पूछी जाती हैं। और इसके अलावा चाहे कुछ एक युद्ध हैं या कुछ एक जैसे महान शासक हुए हैं उनकी जो उपाधियां हैं उनके बारे में पूछा जाता है, या फिर अन्य जो नाम हैं उनके बारे में ही पूछा जाता है। तो महत्वपूर्ण चीज़ें हैं हिस्ट्री से लगभग दस, मैक्सिमम दस और कम से कम पाँच प्रश्न बनने की संभावना रहती है LT Commission में। तो यहाँ पर पहला प्रश्न हमने रखा है, देखिए आपका मध्यकालीन इतिहास से कि बाबर की जो आत्मकथा बाबरनामा है वो किस भाषा में है। तो देखिए विकल्प हैं फारसी, अरबी, चगताई तुर्की या फिर उर्दू। तो देखिए इसका जो सही उत्तर होगा वो होगा विकल्प नंबर तीन, चगताई तुर्की। तो देखिए जिस तरीके से हिंदी भाषा में हिंदी की जो पूर्व की बोलियां हैं अन्य, ठीक है, चाहे अपभ्रंश है, पुरानी हिंदी है, ठीक वैसे ही तुर्की जो है वो चगताई तुर्की उसका क्या है, प्राचीन रूप है। तो इसलिए इसका जो सही उत्तर है देखिए वो है चगताई तुर्की। और चगताई तुर्की मतलब तुर्की से पूर्व की जो भाषा है। अगर आपको विकल्प में सिर्फ और सिर्फ तुर्की दिखे तो भी आपको क्या है उत्तर तुर्की ही करना है, क्योंकि तुर्की से क्योंकि तुर्की जो है वो क्या है, चगताई तुर्की का ही अगला रूप है। ठीक है, तो चलिए अगला प्रश्न हम देख लेते हैं। किस सुल्तान ने चांदी का टका और तांबे का जीतल प्रारंभ किया? तो देखिए चांदी का टका और तांबे का जीतल, इल्तुतमिश, अलाउद्दीन खिलजी, मोहम्मद बिन तुगलक या फिर शेरशाह सूरी। तो देखिए इस प्रश्न का जो सही उत्तर होगा वो होगा आपका विकल्प नंबर एक, इल्तुतमिश। तो इन्होंने किया था चांदी के टंके और तांबे के जीतल को प्रारंभ। ठीक है, जबकि शेरशाह सूरी ने क्या किया था ये आप मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं। अगला प्रश्न हम देख लेते देख लेते हैं। देखिए विक्रमशिला विश्वविद्यालय की स्थापना किस शासक ने की थी? तो देखिए विक्रमशिला विश्वविद्यालय ये बहुत ही महत्वपूर्ण है, इससे कुछ ना कुछ जरूर पूछा जाता है, या इसकी स्थापना किसकी कि, किसने की, या इसको किसने उजाड़ा था, या फिर ये कहाँ पर है। ठीक है, अभी दो दिन पहले अगर हम सेट की परीक्षा देकर आए हों तो वहाँ पर भी शायद इस प्रश्न को या इस तरीके से विक्रमशिला, नालंदा, तक्षशिला, इनसे प्रश्न बनने की संभावना रहती है। तो देखिए विक्रमशिला विश्वविद्यालय ये कहाँ पर है? सबसे पहली बात तो ये बिहार में है और इसकी स्थापना किस शासक ने की थी? तो देखिए विकल्प नंबर चार है धर्मपाल। तो इनके बाद इनके द्वारा इसकी स्थापना की गई थी जो पाल वंश से संबंधित थे। और पाल वंश के जो प्रथम शासक थे वो कौन थे? गोपाल थे। ठीक है, तो इस तरीके से भी प्रश्न पूछा जा सकता है, है ना। तो आपको जो जो महत्वपूर्ण घटनाएं हैं उनको याद रखना है इस परीक्षा से पहले। चलिए अगला प्रश्न हम देख लेते हैं, कलिंग युद्ध कब लड़ा गया था? तो देखिए कलिंग का युद्ध भी बहुत महत्वपूर्ण युद्ध है, इसके बारे में पूछा जाता है ये किसके बीच में लड़ा गया था। ये आपका जो शासक थे देखिए अशोक, उनके बीच और जो कलिंग के राजा थे उनके बीच ये लड़ा गया था। और कब था? 261 बीसी। ठीक है, तो विकल्प नंबर दो इसका क्या होगा? सही उत्तर होगा। और इसी युद्ध के बाद जो है अशोक ने जो रक्तपात हुआ था उसके बाद बहुत एक तरीके से विरक्ति हो गई थी उनको युद्ध से और उन्होंने युद्ध से परित्याग कर लिया था। ठीक है ना। तो अशोक के जो धर्म के सिद्धांत हैं वो कितने हैं वो भी पूछा जा सकता है। अशोक के बारे में भी आप थोड़ा बहुत पढ़ लें तो बेहतर होगा। चलिए अगला प्रश्न हम देख लेते हैं, चोलों की राजधानी कहाँ स्थित थी? तो देखिए इस तरीके से भी प्रश्न पूछा जाता है, चोल, चेर, चालुक्य जो भी हैं इनकी जो राजधानी है वो कहाँ है, इसे प्रश्न बनने की संभावना रहती है। तो देखिए विकल्प हैं मदुरई, कांचीपुरम, तंजौर या फिर द्वार समुद्र। तो देखिए चोलों की जो राजधानी थी वो थी आपकी तंजौर में। विकल्प नंबर तीन इसका क्या होगा? सही होगा। या फिर चोल शासक कौन थे? मान लीजिए तीन शासक आपको दे दिए जाएंगे और एक उसमें से नहीं होगा, तो इस तरीके से प्रश्न पूछा जा सकता है कि कौन सा चोल शासक नहीं है। तो जो जो प्रमुख शासक हैं उनके बारे में भी जानकारी होना जरूरी है। अगला प्रश्न है देखिए, फतवा ए जहांदारी किसकी रचना है? तो देखिए जैसे मैं पहले भी कह रहा था कि इस तरीके से प्रश्न पूछे जाते हैं कि पुस्तक किसकी है, उपाधि किसकी है, युद्ध कब लड़ा गया, महत्वपूर्ण घटनाएं कब घटी, ये जरूरी है। तो यहाँ पर पूछा है फतवा ए जहांदारी किसकी रचना है या किसकी पुस्तक है, किसकी कृति है, इस तरीके से प्रश्न बनने की संभावना रहती है। तो देखिए ये जो रचना है ये है आपकी बरनी की। विकल्प नंबर ए इसका क्या होगा? बिल्कुल सही उत्तर होगा। तो चलिए अन्य जो यहाँ पर हैं देखिए उनकी हम रचनाएं देख लेते हैं कि कौन कौन सी हैं। तो सबसे पहले हम देखते हैं बरनी। तो इनकी जो रचना हमने पहले भी कह लिया कि फतवा ए जहांदारी है, जबकि मिनहाज उस सिराज देखिए इनकी जो रचना का नाम है तबकात नासिरी। हो सकता है इसको पूछा जाए तो इसको भी आपने याद रखना है। नेक्स्ट देखिए मलिक इसामी, तो इनकी थी फतू उस सलातीन, तो ये किसकी थी? मलिक इसामी की। नेक्स्ट देखिए अमीर खुसरो। अमीर खुसरो ने हालांकि बहुत सारी रचनाएं रची हैं, लेकिन इनकी जो प्रमुख इतिहास ग्रंथ माने जाते हैं वो है आपका तुगलकनामा, तारीख अलाही। और ये वाला प्रश्न दोस्तों हिंदी साहित्य के अंतर्गत भी पूछा जाता है कई बार कि अमीर खुसरो की कौन सी ऐसी रचनाएं हैं जो इतिहास ग्रंथ मानी जाती हैं, है ना। तो वहाँ पर भी आप इन दो रचनाओं को इनकी रख सकते हैं, तुगलकनामा और तारीख अलाही को। अन्य जो रचनाएं हैं इनकी खालिक बारी वगैरह वगैरह, वो आपने देख लेना है कि साहित्य के अंतर्गत कौन कौन सी आती हैं। और अगर आपको नहीं मालूम है तो आप प्लेलिस्ट में जाकर हमने अमीर खुसरो के ऊपर पूरा का पूरा एक लेक्चर तैयार किया है दोस्तों, वहाँ से आप इसको देख सकते हैं।
चलिए अगला प्रश्न हम देख लेते हैं, अष्टांगिक मार्ग किस धर्म से संबंधित है? अष्टांगिक, अष्ट का मतलब है आठ, आंगिक मतलब शरीर से रिलेटेड है ना, तो ये मार्ग किस से धर्म से संबंधित है? तो देखिए सही उत्तर जो इस प्रश्न का होगा वो होगा आपका विकल्प नंबर चार, बौद्ध धर्म से संबंधित हैं ये। और बौद्ध धर्म में कौन सी भाषा थी ये प्रश्न भी पूछा जा सकता है, है ना। बौद्ध धर्म में आपकी भाषा पाली थी और इसके अलावा त्रिपिटक ग्रंथों की जो रचना भी किसमें हुई है, बौद्ध ग्रंथों में हुई है। त्रिपिटक कौन कौन से हैं ये आप मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं, ठीक है। हड़प्पा सभ्यता के किस स्थल को कांस्य नर्तकी या डांसिंग गर्ल की मूर्ति मिली है? एक बार फिर से मैं प्रश्न पढ़ लेता हूं। देखिए, हड़प्पा सभ्यता के किस स्थल से कांस्य नर्तकी या फिर डांसिंग गर्ल की मूर्ति मिली है? विकल्प है देखिए मोहनजोदड़ो, कालीबंगा, लोथल या फिर हड़प्पा। तो देखिए जो कांस्य नर्तकी और डांसिंग गर्ल, ये वाला प्रश्न अभी इतिहास परीक्षा में जो सेट की हुई है दो दिन पहले, उसमें भी पूछा गया था कि जो डांसिंग गर्ल है उसकी मूर्तियाँ कहाँ मिली हैं। तो देखिए इसका जो सही उत्तर होगा ये होगा आपका विकल्प नंबर एक, मोहनजोदड़ो में, है ना। तो मोहनजोदड़ो में क्या मिला था, जो ये कांस्य की नर्तकी थी वो। और आपका कालीबंगा, देखिए दो शब्दों के योग से बना है, काली प्लस बंगा। तो काली का मतलब काला रंग और बंगा का मतलब चूड़ियाँ। तो कालीबंगा किसके लिए जाना जाता है? चूड़ियों के लिए। और ये कहाँ पर है कालीबंगा? राजस्थान में है, ठीक है। नेक्स्ट देखिए अगला जो है लोथल, तो लोथल में मिले थे चावल, है ना। और हड़प्पा में यहाँ पर आपको मिलेंगी गधे की हड्डियाँ, यहाँ से मिली हैं। तो ये चारों के चारों विकल्प हैं, कौन चीज़ कहाँ पर पाई जाती है वो मैंने आपको बता दी है। इस तरीके से भी प्रश्न बनने की संभावना रहती है। चलिए अगला प्रश्न हम देख लेते हैं, रामकृष्ण मिशन की स्थापना कब और किसने की थी? तो ये तो सिंपल सा प्रश्न है, आई होप आप सब लोगों को याद होगा। इसका जो सही उत्तर होगा देखिए विकल्प नंबर दो, विवेकानंद 1897 में, है ना, रामकृष्ण मिशन की स्थापना इन्होंने की थी। और जितनी भी ये मिशन, चाहे आपका रामकृष्ण मिशन हो, चाहे दूसरा आपका थियोसोफिकल सोसाइटी हो, या फिर आपके जो अन्य हैं, है ना, ब्रह्म समाज हो, आर्य समाज हो, इनकी स्थापना किसने की थी, यहाँ से प्रश्न बनने की संभावना रहती है, तो आप इनको थोड़ा सा पढ़ के जरूर जाएं। चलिए अगला प्रश्न हम देख लेते हैं, अधोमुखी निस्पंदन या फिर जिसको कहते हैं इनफिल्ट्रेशन थ्योरी, ये सिद्धांत किसने दिया था? तो देखिए अधोमुखी निस्पंदन infiltration theory, Charles Wood, W W Hunter, Auckland या फिर कर्जन। तो देखिए यहाँ पर जो इसका सही उत्तर होगा वो होगा विकल्प नंबर तीन, ऑकलैंड। तो इन्होंने जो ये इनफिल्ट्रेशन थ्योरी दी थी, और ये अधोमुखी निस्पंदन जो इनफिल्ट्रेशन थ्योरी क्या है, ये कहती है कि सबसे पहले जो शिक्षा किसको दी जानी चाहिए, जो आपका उच्च वर्ग है, ठीक है, मतलब छान के, छानने की जो थ्योरी थी एक तरीके से फिल्टर करना किसी चीज़ को, भाई सबसे पहले जो इलीट वर्ग है उसको शिक्षा दी जाए, है ना। तो ये है आपका इनफिल्ट्रेशन थ्योरी ऑकलैंड के द्वारा दी गई है। नेक्स्ट है देखिए अठारह सौ सत्तावन के दौरान ब्रिटिश भारत के गवर्नर जनरल थे। तो ये भी सिंपल सा प्रश्न मैंने आपके बीच में रख दिया है कि अठारह सौ सत्तावन के जो क्रांति थी, है ना, या फिर जिसको विद्रोह कहते हैं, उसके दौरान भारत, जो ब्रिटिश भारत था उसके गवर्नर जनरल कौन थे? तो विकल्प हैं देखिए Lord Canning, Lord Dalhousie, Campbell या फिर हार्डिंग। तो इसका जो सही उत्तर होगा विकल्प नंबर एक लॉर्ड कैनिंग। तो ये थे ब्रिटिश भारत के गवर्नर जनरल अठारह सौ सत्तावन के दौरान। नेक्स्ट प्रश्न हम देख लेते हैं। देखिए हिंदी हिंदू हिंदुस्तान नारा किसका है? तो देखिए सावरकर, दयानंद सरस्वती, बंकिम चंद्र चटर्जी या फिर मदन मोहन मालवीय। तो ये वाला नारा दिया था देखिए विकल्प नंबर चार मदन मोहन मालवीय जी ने। ठीक है, नेक्स्ट प्रश्न हम देख लेते हैं। द इंडियन स्ट्रगल पुस्तक के रचयिता कौन है? तो देखिए फिर से एक पुस्तक मैंने आपके बीच में रख दी है जो आपका आधुनिक इतिहास है, वहां से ये प्रश्न उठाया गया है कि जो इंडियन स्ट्रगल पुस्तक है देखिए इसके रचयिता कौन है? बाल गंगाधर तिलक, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, नेताजी सुभाष चंद्र बोस या फिर श्यामा प्रसाद मुखर्जी। तो देखिए इसका जो सही उत्तर होगा वो होगा विकल्प नंबर तीन नेताजी सुभाष चंद्र बोस। तो इसके अलावा बाल गंगाधर तिलक, राजेंद्र प्रसाद और श्यामा प्रसाद मुखर्जी ने भी कुछ एक पुस्तकें लिखी हैं। तो देख लेते हैं कि कौन सी पुस्तकें इनके द्वारा रची गई हैं। सबसे पहले हम देख लेते हैं बाल गंगाधर तिलक, ये कह लिखते हैं आर्कटिक होम इन वेदास। तो ये किसकी रचना है? बाल गंगाधर तिलक की। जबकि डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद की जो प्रसिद्ध पुस्तक है देखिए इंडियन डिवाइडेड, ठीक है, और नेताजी सुभाष चंद्र बोस ये तो हमने पढ़ ही लिया द इंडियन स्ट्रगल, और श्यामा प्रसाद मुखर्जी इनकी जो बुक का नाम है देखिए a phase of Indian struggle. इसके अलावा इन्होंने कुछ और पुस्तकें भी लिखी हैं, तो आप उनके बारे में भी थोड़ी सी जानकारी प्राप्त कर लें और कौन कौन सी पुस्तकें हैं ये भी देख लें। नेक्स्ट क्वेश्चन है देखिए देशद्रोही फकीर से कहा जाता है। तो देखिए बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है ये भी। महात्मा गांधी या फिर नेताजी सुभाष चंद्र बोस, जयप्रकाश नारायण, पंडित मदन मोहन मालवीय। तो महात्मा गांधी के साथ नेताजी लग गया, देखिए आप इसको नीचे वाले जो विकल्प नंबर दो है उसमें कर लीजिएगा। तो देखिए इसका जो सही उत्तर होगा देशद्रोही फकीर कहा जाता है, ये आपका महात्मा गांधी को कहा था चर्चिल ने, ठीक है। जबकि इसके साथ ही साथ इनको अर्धनंगा फकीर भी कहा गया है, तो ये भी महात्मा गांधी को ही कहा जाता है, जो इंग्लैंड के ये लोग थे चर्चिल, है ना, इन्होंने इनको क्या कहा था कि ये देशद्रोही फकीर है। नेक्स्ट है देखिए आज का आखिरी प्रश्न हम देख लेते हैं। कुरान खां उपाधि किसकी है? कुतुबुद्दीन ऐबक, मोहम्मद बिन तुगलक, बहलोल लोदी या फिर बलबन। तो देखिए इस प्रकार उपाधि से संबंधित भी एक प्रश्न पूछा जाता है और इसीलिए मैंने आपके बीच में इस तरीके का प्रश्न रखा है। कुतुबुद्दीन ऐबक, मोहम्मद बिन तुगलक, बहलोल लोदी या फिर बलबन। तो देखिए कुतुबुद्दीन ऐबक की जो उपाधि थी उसके बारे में पिछली बार भी पूछा गया था, ये थी आपकी लाख बख्श, है ना, कुतुबुद्दीन ऐबक की उपाधि। और इस प्रश्न का जो उत्तर है वो भी कुतुबुद्दीन ऐबक ही है। इनका जो अन्य उपाधि मिली थी देखिए वो कुरान खां की उपाधि मिली है। तो इस प्रश्न का जो सही उत्तर होगा विकल्प नंबर एक। अब हम देख लेते हैं तुगलक, बहलोल लोदी और बलबन की उपाधियों के बारे में भी थोड़ी सी जानकारी देख लेते हैं। देखिए शासक व उनकी उपाधियां, ऐबक, लाखबख्श और कुरान खां, मैंने पहले भी आपको बता दिया।
नेक्स्ट है देखिए मोहम्मद बिन तुगलक, तो इनको जो उपाधि दी गई थी ये थी जौना खां, जबकि बहलोल लोदी की उपाधि है देखिए खान ए जहां, ठीक है, बलबन की उलूग खां, ठीक है। तो ये जो प्रमुख हैं देखिए वो मैंने आपको बता दिया जो भी प्रश्न से संबंधित थी, है ना। तो इसके अलावा जो जो चीज़ें भी बनती हैं आप एक बार उनको ज़रूर परीक्षा से पहले देख लीजिएगा। हिस्ट्री से रिलेटेड प्रश्न नौ दस ही पूछे जाते हैं, इसके अलावा ज़्यादा नहीं पूछे जाएंगे। जो प्रमुख युद्ध थे उनको एक बार ज़रूर आप पढ़ लीजिएगा। वीडियो कैसा लगा ये आप मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं। अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के बीच में शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो फिर मिलेंगे नई ऊर्जा और नई स्फूर्ति के साथ, तब तक के लिए शुक्रिया। जय हिंद।